हेलो एवरिवन आज मैं बताऊंगे सौतंतरता दिवश के बारे में 15 अगस्त का दिन हमारे भारतिय लोकतंतर और भारतियों के लिए बहुत खास दिन है इसी दिन हमें अंग्रेजी हुकुमत से अजादी मिली थी लगबग 200 वर्षों बाद हमारा देश अंग्रेजीों के अत्याचार और गुलामी से 15 अगस्त सन 1947 को पून रुप से अजाद हुआ था यह भारतियों के लिए बहुत खाश और शुनहरा दिन होता है और हम सभी मिलकर आजादी के इस दिन को बड़े जोस और धुमधाम से मनाते हैं भारतिये सवतनतर्ता दिवस का इतिहाश अंग्रेजों का भारत आगमन आज से तकरीबन 400 वर्षों पहले अंग्रेजों की इस्ट इंडिया कमपनी भारत में बेपार करने के उद्देश से भारत में आई थी उन दिनों पाकिस्तान और बांगला देश भारत का ही हिस्से हुआ करते थे अंग्रेज यहां अपने बेपार के साथ सत लोगों की गरीबी मजबूरी और उनकी कमजोरियों को परखने लगे और उनकी मजबूरियों का फायदा उठाने लगे अंग्रेजों ने धीरे धीरे भारतियों के मजबूरियों का लाब उठा कर उनको गुलाम बना कर उन पर अत्याचार करना सुरू कर दिया और मुख रुप से ये गरीब और मजबूर लोगों को अपने कर्ज तले दवा देते थे कर्ज ना चुकाने पर उन्हें अपना गुलाम बना कर उन पर मनमाना काम और अत्याचार करने लगें एक एक कर के राज्यों और उनके राजाओं को अपने अधिन करते चले गएं और लगभग पूरे भारत पर अपना नियंतरन कर लिए भारतियों पर अत्याचार अंग्रेजों का भारत पर कबजा करने के 92 लोगों पर अत्याचार करने लगे जैसे मनमाना लगान मशुनना उनके खेतों और अनाजों परकबजा कर लेना इत्यादी इसके कारण यहां के लोगों को उनका बहुत अत्याचार साहना पड़ता था जब वे इस अत्याचार का विरोध करते थे तो उन्हें गोलियों से भून दिया जाता था जैसे की जालिया वाला बाग कान हुआ अंग्रेजी हुकूमत के खिला भारतियों का गुश्या अंग्रेजों का भारतियों के परती रवया और उनका अत्याचार दिन परती दिन बढ़ता जा रहा था और भारतियों में उनके परती गुश्या और बदले की आग भी बढ़ती जा रही थी अंग्रेजों के इस बरवरता पूर्ण रवया की आग पहली बारसन अठारो सो संतावन में मंगल पांडे के विद्रो के रूप में देखे गई मंगल पांडे के इस विद्रो के कारण उन्हें मार दिया गया इससे लोगों में अंग्रेजों के परती गुश्या और बढ़ता गया और नए नए अंदोलनों के रूप सामने आने लगा आजादी की मांग अंग्रेजों के बढ़ते अत्याचार को लेकर लोगों में गुश्या और अपने आजादी की मांग सामने आने लगी जिसके कारण कई आंदोलन और अंग्रेजी सरकार के खिलाप जड़प की घटनाएं बढ़ती रही अजादी की मांग सबसे पहले मंगल पांडे ने 1857 में विरोध किया और इस वज़ा से उन्हें अपनी जान गवानी पड़ी धीरे धीरे अंग्रेजों के अत्याचार से अजादी के मांग की आवाजे भारत के एन जगहों से भी आने लगी सवतंतर्ता के लिए सवतंतर्ता शेनानियों का महत्पुर्ण युगदान भारत को अंग्रेजों के अत्याचार से अजादी दिलानी के लिए कई सवतंतर्ता शेनानियों ने अपना बलिदान दिया है उनमी से सबसे अतुल योगदान महात्मा गांधी का रहा है भारत पर लगबग 200 वर्षों से शासन कर रहे हैं ब्रिटिस हुकूमत को गांधी जी ने सैत्य और आहिंसा जैसे दो हत्यारों से हारने पर मजबूर कर दिया महात्मा गांधी ने सैत्य और आहिंसा को ही अपना हत्यार बनाया और लोगों को भी प्रेरित किया और लोगों को इसे अपना कर अंग्रेजों के अत्याचार के खिलाप लड़ने के लिए कहा देश के लोगों ने उनका भरपूर साथ दिया और आजादी में बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया लोग उन्हीं प्यार और सम्मान से बापु पुकारते थे कुछ अई सवतनतर्ता शेनान्यों का अजादी में युगदान हलांकी सवतनतर्ता के संग्राम में पूरे हिंदूस्तान में ही अपनी तरीके से कुछ न कुछ अवैस युगदान दिया किन्तु कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने अपने नेत्रित रन्निती और अपने कोशल का परीचे देते हुए अजादी में अपना योगदान दिया महात्मा गांधी, जुआहर लालने, रूर्सरदार, बल्लब भाई, पटेल, बाल, गंगा, धर्तिलग, जैसे कई इन सवतनतरता शेनानियों ने लोगों से साथ मिलकर अंग्रेजियों के खिलाफ लड़ाई लड़ी, कुछ ने मुख रुप से सच्थ और आहिंसा को अपना कर अपनी लड़ाई को जारी रखा, वहीं दूसरी और कुछ ऐसे भी सवतनतरता सेनानि थे, जिन्होंने अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ हिंसा का रास्ता अपनाया, जिन्हें एक क्रांतिकारी का नाम दिया गया, ये क्रांतिकारी मुख रुप से किसी संस्ता से जुड़क अंग्रेजों के खिलाप लड़ाई को लड़ते रहें, मुख रुप से मंगल पांडे, चंदर सेखर, अजाद, भगत सिंग, राजगुरु, इत्यादी कई ऐसे क्रांतिकारी हुए, जिन्होंने अपने तरीके से स्वतनतरता में अपना युगदान दिया, सभी के अडिक, द्रिट, सक्ति और अजादी के परियासों ने अंग्रेजों की हुकूमत को हिला दिया, और 15 अगस्त सन 1947 को अंग्रेजों को भारत छोड़ने पर मजबूर कर दिया, इन इतिहासिक दिन को ही हम सवतनतरता दिवस के रूप में मनाते हैं, अजादी का ज्यस्न, हमारे सौतनतरता सेनानियों और लोगों के अथक परियाशों और बलिदान के उपरांत 15 अगस्त 1947 को अंग्रेजों के अत्याचार और गुलामी से हमें मुक्ती मिली, तब से लेकर आज तक इस इतिहासिक दिन को हम अजादी के पर्व के रूप में मनाते हैं, अजादी के इस राष्टिये पर्व को देश के कूने कूने में मनाया जाता है, सभी सरकारी, नीजी, संस्ताओं, अस्कूलों, ओफिसों और बजारों में भी इसके जस्न की रोनक देखी जा सकती है, सवतनतर्ता शमारोक का या जस्न दिल्ली के लाल किले भारत के परधान मंत्री द्वाराय राष्टिये धवज तिरंगे को फाराया जाता है, और कई एंसांस्कृति कायड करम भी आयोजित किये जाते हैं, इस दिन हर तरफ सभी लोग देश भक्ति का माहोल में डूब कर जस्न मनाते हैं, और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो पिलीज लाइक एंड सब्सक्राइब माई यूटूब चैनल एंड सेर जरूर करें,